आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एंजी 2-0-1 की असाइन्मेंट का सुल्यूशन उमीद है कि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगे कोई कन्फूजन नहीं होगे लेकिन अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम हो या कोई कन्फूजन हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिएगा मैं लाज़मी तोर पर रिप्लाइ कर दूँगी पूरी कोशिश की है कि असाइन्मेंट बहुत अच्छे से सॉल्ब कर सकूँ लेकिन फिर भी अगर कोई प्रॉब्लम हो या कोई आपको गलती कोई मिस्टेक ने जर आए तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा ताकि दूसरे स्टूजन की भी हेल्प हो जएए और मेरा भी पॉइंट क्लियर हो जएए इसके इलावा कोशिश कीज़ेगा कि किसी भी किसम का कॉपी और पेस्ट आपने हर्कीस तौर पर नहीं करने है इसकी रीजन यह है कि अगर आप कॉपी पेस्ट करेंगे तो जाहरी इसी बात है कि आपको जीरो मार्क्स मिलेंगे प्लेगरी रिजम का इश्यू आएगा secondly जो उनसे आपको सीखने का मौका नहीं मिलेगा मैं आपके साथ जो भी solution शेयर करती हूं उसको just idea solution के तोर पर लिया करें और अपनी assignment खुद से solve किया करें इस assignment में basically हमें दो questions दिये गए थे कुछ instructions हैं आपके साथ पहले share करना चाहूंगी upload your assignment in proper format ms word file ms word file का मतलब ये है कि आपको ms word के अंदर अपना assignment का solution बनाना है the assignment should be zoomed in at 100% आप देख सकते हैं कि इस वकत ये जोंसा document है ये 100% के उपर ही zoom in है उसके बाद next one नहीं बोले please avoid plagiarism plagiarized work will be award mark zero plagiarized work का मतलब ये है कि यहाँ पर मैंने आपके साथ share किया ये solution और आप as it is उठाकर copy paste कर लें तो इस वज़ासे आपको zero marks मिलेंगे रैसे एक चीज मैं आपके साथ share करना चाहूंगी कि जो भी solution मैं अपनी assignment में यहाँ पर आपके साथ share करती हूं वो 100% मैं खुद बनाती हूं वो किसी भी आपको website के उपर नहीं मिलेगा जो भी wording मैं यूज कर रही हूं आपको किसी website पर नहीं मिलेंगी so plagiarism का issue हो सकता है थोड़ा कम हो लेकिन फिर भी आप copy paste हर्गीज मत कीजिएगा after the due date the assignment submitted via email would not be entertained please avoid submitting copied assignments otherwise such a case would be referred to the discipline committee the font color should be preferably black and font size 12 times new roman font size आपका क्या होना चाहिए 12 और 37 font का जो type है वो होनी चाहिए times new roman next question number one है हमारे पास इना corporate world communication needs to flow the seven seas which are clarity, correctness, completeness, conciseness, correctness, coherence and courtesy read each description carefully identify the principle of communication that is lacking in it इसका मत्तब यह है कि आपने इसको completely यह सारे को पढ़ना है और बताना है कि इस में से कौन सा in seven seas में से कौन सा C missing है lacking का मतलब है कि कौन सा C इसके अंदर मुझूद नहीं है यह communication के किस C को follow नहीं कर रहा तो अगर हम first read out करें तो इसके अंदर लिखा हो है dear David further to our conservation today I am attaching the plan for the first stage of the project hope the one week deadline is okay with you and your team regards Sally अब अगर देखा जै further to our conservation conservation word यहां पर नहीं यूज होना था यहां पर यूज होना था conversation यहनी के हमारी कुफ्तगू जो हुई थी आज उसके बाद उसने कह है hope the one week deadline इस week का मतलब है कमजोर w e a की मतलब के कमजोर अगर week हफते की बात कीज़े तो हम यहां पर लिखेंगे w w e k that's why यहां पर हम कहेंगे कि complete यह जो correctness का option है वो यहां पर मुजूद नहीं है क्योंकि इसके अंदर तो mistakes है correctness का मतलब होता है एक ऐसा paragraph एक ऐसी writing जिसमें कोई भी mistake ना हो without mistake लेकिन यहां पर हमें दो-दो mistakes नज़र आ रही है सब्सक्राइस हम कहेंगे कि correctness वाला seizure वो missing है clarity का मतलब होता है makes understanding easier courtesy का मतलब होता है respect जो कि यहां पर proper दी गया regards लिखा गया, dear david लिखा गया coherent का मतलब होता है being logical and consistent यहनि के बात कि कोई logic होता है यहां पर logic मुझूद है सिर्फ correctness है जो मुझूद नहीं next is trackie I wanted to write you a quick note about the report you finished last week I gave it to Michelle to proofread and she wanted to make sure you knew about the department meeting we are having this Friday we will be creating an outline for the new employee handbook thanks Michelle अब यहां पर उसमें बेसी के लिए क्या बोला है इसमें बोला है कि मैं आपको यह इस हुजा से लिख रहा हूँ कि मैं आपको बता सकूँ कि जो डॉक्यूमेंट था वो मैंने next जोंसा वो मिशेल को देदिया प्रूफ करने के लिए वो आपसे बात करना चाहते हैं यह निकि उसमें काफी लंबी डीटेल में यह सारी बात की है अब हमारे पास कर्टिसी मुझूद है कर्टिसी इसमें प्रॉपर है थैंक्स बोला है उसने प्रॉपर बात शुरू की है कोहेरेंट भी है यह उसके बात क्लारिटी भी इसमें मुझूद है बेसिकली जो चीज मुझे इसमें मिसिंग लगी है वो कंसाइजनेस कंसाइजनेस का मतलब होता है अपनी बात को कम से कम अलफाज में ब्यान करना लेकिन यहां पर उसने काफी लंबी बात कर दिया और काफी लंबे तरीके से ब्यान करने की कोशिश की है यहां पर मुझे लगा कि कंसाइजनेस का जो अप्शन है वो इसके अंदर मिसिंग है इसके लावा एक और चीज मुझे इसके अंदर मिसिंग लगी है वो क्लैरिटी है बिकस उसने शुरू किया ट्रैकी अपना नाम भी जो है वो मिशेल ही लिख रहा है अब यहां पर जो चीजा वो मुझे क्लियर नहीं हो रही हो सकता है कि एक डिपार्टमेंट में एक ही नाम के दो लोग भी तो हो सकते है बट इसकी वज़ा समझे लग रहा है कि इसका option या तो conciseness होगा या फिर clarity होगा आप एक दफा दुबारा इसको clear करें और मुझे कमेंट सेक्शन में जुरूर डिसकस करें कि इसका option आपको क्या लगता है कि क्या answer होना चाहिए अब यहां पर उसने क्या बोला है कि एक reminder आपको करवाया जा रहा है कि कल हमारी meeting है तो मैंने आपको यह reminder के लिए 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 अब यह coherent है यह correctness यह completness यह लेकिन इसमें courtesy नहीं है मतलब कि कोई जिस तरह से कहा जाते है respectfully बोलाया जाए किसी को या फिर बात की जाए या फिर एंड पर बोला जाए थैंक्स डिगार्ड वो यहां पर मुझूद नहीं था सो मैंने courtesy यूज किया 4th पर हाई Suzanne I think we need to talk about the CSR campaign I mean the one which we need to do as a quarterly exercise I think it is a great way of enhancing our brand image basically it would be a visit to an orphanage but we can sort of do we can sort of do other things too for instance we could take the kids out for a short trip to a nearby park or zoo let us sit and talk tomorrow regards Jennifer Suzanne ने ये नोट जाए वो लिखा है और लिखा है किसको Jennifer को अब इसके अंदर correctness कुए किसमें मुझे किसी किसम के mistake नहीं नजर आरी पूरा है ये completeness भी इसके अंदर मुझूद है ये जो नोट है लेकिन basically ये नोट जो है ये काफी लंबा है यानिके इसमें conciseness नहीं है conciseness का मतलब होता है कम से कम अलफाज में अपनी बात को बयान करना है that's why मैंने इसके लिए conciseness चूज किया है नेक्स आगे है dear James I would like to talk to you about the new clients project which the engineering team had discussed yesterday I might need the help of John from your team regards Kevin अब ये note लिखा गया है James को लिखा गया है उसको बोला गया कि आपकी टीम का मुझे एक शखस है John जिस मुझे help चाहिए लेकिन क्या help चाहिए क्यूं help चाहिए ये सब कुछ डिसके नहीं किया गया इस note के अंदर या फिर John जो है वो क्यूं help करे इस चैना की चीज़ों को clear नहीं किया गया so मुझे लगा कि इसलिए जो message ये basically complete नहीं है I would like to talk to you about the new clients project which the engineering team had discussed yesterday that's why मैं इसके लिए completeness का option चूज किया next आगे suppose you are working as a sales manager at in Sabroso your company has introduced two new products you are required to write a direct business message to the leading stores management for the sales and promotion purposes use the following organizational chart for highlighting and endorsing the features of your product basically नीचे एक चाट दिया गया था और बोला गया था आप से के आपने क्या करना है आपने एक direct business message लिखना है अब कुछ assignments मैंने देखिया कि उसी चार्ट को उन्होंने फिल आउट कर दिया और बोला कि यह आपका direct business message है जबके ऐसा नहीं direct business message का एक proper form है एक proper तरीका है लिखने का यहाँ पर Sabroso का एक logo होगा जो आपके assignment की files के अंदर मुझूद होगा अपना सब्रोसो का जो लोगो है वो यहाँ पर पेस्ट करेंगे वो as it is easy रहने दीजिएगा अपनी assignment से उसको delete मत कीजेगा next अब किसी भी किसम का अगर आपको लिखना है direct business message सबसे पहले आप क्या करते हैं सबसे ओपर लिखते हैं अपना नाम ठीक है जो के message लिख रहा है आप उसका नाम लिखेंगे उसके बाद अपनी company का अपने office का आप address देते हैं अपना phone number देते हैं और अपनी तमाम पर contact information देते हैं मैंने यहां पर ABC at the rate of gmail.com इस हुझा से लिख है कि सब्रोसो का जो Gmail का की ID या यह Gmail address जो है वो मुझे मिल नहीं रहा था that's why मैंने यहां पर यह dummy address लिखती है next इसका तरीका ही है कि आगे आपको क्या करने है आगे आपको date लिखनी है नाम लिखना है general manager को आप लिखने है क्योंकि उन्होंने बोला था managing representatives को लिखना है तो मैंने general manager को लिख दिया उसके बाद store उनने बोला था leading stores मैंने एक store लिया मतलब के metro for example example ले लेते हैं कि हम metro को लिख रहे हैं यह जो message है I am writing to you today on behalf of Sabroso के सब्रोसो के बहाफ पर मैं आपको यह message लिखनी हूँ We are committed to bring the top noach protein rich product which is in compliance with internationally recognized and recommended health and safety standards यानि के वो बता रहे हैं के हमारी जो company है वो basically क्यों बनाई है हमने वो company हमारी company जो है वो बहुत ही अच्छा chicken provide करती है healthy chicken provide करती है हर तरह से internationally recognized है Now we have introduced two new products और अब जो है हम दो new products introduce कर रहे हैं chicken donuts and chicken poppers Both of these products are mouth watering and meet all the standards On the launch of these new products we are offering buy one get one free If you are interested in making order or have any queries please let me know by email और email address आगे देंगे आप और call at this number यानि के number जो उपर आपने लिख है वो ही number आप यहां पर लिखतेंगे इसके इलाब आप इसके अंदर कुछ चुछ चीजे भी शामिल कर सकते हैं मजीद offers शामिल कर सकते हैं हम आए दिन बहुत से एड्स देखते रहते हैं आप आए वन गेट वन फ्री के जगा करने आए थी गेट वन फ्री ठीक है इसके लब आप यह कर सकते हैं कि अगर आप हमें जल्दी ओर देंगे तो हम आपको 50% ओफ देंगे अगर आप फोरी तोर पर रिप्लाइ करते हैं आपका नाम Lucky Draw में शामिल किया जा सकते हैं इसता हैं कि डिफ्रेंट offers आप अपने पास से भी इसमें एड्ड कर सकते हैं नेक्स आप लिखेंगे सिंसियरली सेल्स मैनिजर रोशनी राफ यानिके नेक्स लास्ट पर आप अपना नाम लिख देंगे आपको आज की इस एससाइनमेंट की वीडियो से काफी हल्प हुई होगी अगर आपकी हल्प हुई हो तो वीडियो के लाइक जरू कीजेगा और मैंजरे इनको सब्सक्राइब जरू कीजेगा थैंक यू सो मच फर वाचिंग अल्ला हाफिज